जिला चम्बा के उपमंडल सलूनी में पिछले कुछ दिनों से कोरोना वाइरस के मामले बढ़ते जा रहे हैं। जिसे देखते हुए उपमंडल प्रशासन भी अपसतर्क है। जहां सुन्डला बजार वा कांडी गाउं के बाद अब उपमंडल सलूनी के मंजीर गाउं वा मंजीर बजार में पांच दिनों के लिए पूरी तरह लॉक्टाउन लगा दिया है। यहां जारी आदेशों में प्रशासन द्वारा लोगों को हिदायत देते हुए कहा है कि 6 दिसंबर से 10 दिसंबर तक मंजीर गाउं वा मंजीर बजार पूरी तरह बंद रहेगा। जहां किसी भी व्यक्ति के यहां आने जाने पर पूरी तरह पाबंदी रहेगी। और बेबजह लोग अपने घरों से न निकलें। इसलिए ग्राम पंचायत मंजीर के मंजीर गाउं वा मंजीर बजार को कंटेनमेंट जोन घोशत किया गया है। और प्रशासन ने यहां पांच दिनों के लिए पूरी तरह बंद के आदेश जारी करते हुए कहा। एकी 6 दिसंबर से 10 दिसंबर तक अपने घर पर ही रहें और अपातकालीन स्थिती में ही घर से बाहर निकलें। प्रशासन ने कंटेनमेंट जोन में घूमने पर पूरी तरह से पाबंदी लगाई है। इस दौरान कोई भी व्यक्ति अपने घर से बाहर नहीं निकलेगा। केवल मेडिकल इमजेंसी में ही वह घर से बाहर आ सकते हैं। बहीं उपमंदल प्रशासन ने अपातकालीन परिस्थिती में या किसी जानकारी के लिए उपमंदल प्रशासन के कंट्रोल रूम का नंबब शून्या एक आर्ट नौच है दो तीन तीन एक दो दो जारी किया है जिस पर संपर्क कर अधिक जानकारी ली जा सकती है। हिमाचल तेज खबर के लिए सलूनी से बयरो रिपोर्ट हिमाचल तेजिया रूम जाय सकती है। हिमाचल धर भजद प्रश भाईयर